हेलो, वाट्ट सब गाईज, मैं नेम इस पिनोध बादूर थापा एंड टूडे इन इस प्रीड वे विल सी हाओ टू क्रेट ए रेस्ट्रेशन फॉर्म यूजिंग एंड हिंदी तो चलिए गाईज शुरू करते हैं सब सबसेले आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा मेरे चैनल थापा टेकनिकल पर बाताना चाहूंगा गाईज मैंने अल्डेडी मन का जो बेकेंड डेवलोप्मेंट ए डैट इस नोट जैस एक्सप्रेश जैस मौंगो डीवी मौंगूस एंड हाओ तो बिल् अगर हमने एक बार भी ऐसा नहीं देखा कि अगर यूजर कोई फॉर्म फिल कर रहा है राइट जैसे सब्सक्राइब कर सकते हैं वह जो एक डाउट है आपके माइंड में वह आज मैं आपको क्लियर करने वाला हूं देखिए मैं आपको सबसे पहले बताता हूं आप देख सकते हैं हमारा रेजिस्ट्रेशन का पेज यह हमारा होम पेज यह हमारा रेजिस्ट्रेशन पेज आप डिजाइन का विल्कुल टेंसर मत लीजेगा इसे एक फ्री टेंप्लेट है जो वस दिखाने के लिए कि हाँ इ इस वीडियो में क्या देखने वाले एंड इसका सिंपल एंसर है काई सब कुछ जी हां गाई सब कुछ आपको जो कुछ भी दिखाई देरा सब कुछ आज हम इस वीडियो में देखने वाले तो सबसे पहले गाईस में यह सारे फॉर्म फिल कर लेता हूं देखिए नाओ क्लिक करता हूं काईस आप बहुत क्लियर देख सकते हूं पासवर्ड और नॉट मैचिंग अज हमारे इस वीडियो का में फोकस यह नहीं कि एरर क्यों इस तरी किसी दिखाई दे रहा है में फोकस है कि हम अपने डेटा को डेटावेस पर कैसे स्टोड कर सकती उसिंग नोड अगर मैं आपको दिखाऊ यहां पर देखिए आप बहुत क्लियर देख सकती हूं यह जो विनोद अडिरेट जीमेल डाट कम में वह अल्रेडी यहां पर प्रेजेंट है देखिए विनोद अडिरेट जीमेल डाट कम वह अगर यह चेक करता है कि पासवर्ड आज सेम और अगर यही है कि वान्स रिस्टर हो जाता है क्योंकि हमें यही तो करवान है वान्स रिस्टर हो जाता है तो आप वोमपेज बेजिए यह समन को लॉग इन पेज सकते हैं मेन बात अगेन यही है कि वान्स सक्सेस्पुल हो जाता तो हम इसे पर्टिकुलर पेज पर कैसे बेज सकते हैं वह भी आपको पता चलने वाला है यहां पर देख सेकते हैं अगर आप क्रोम यूज करते तो आटोमेटिक बोल रहा यह बहुत कच्छा पासवर्ड था इसको प्लीज थोड़ा अपडेट कर दो लेकिन मेन बात यह गाइस अब यहां पे फिलाल कितने सिर्फ दो ही है दी मोमेंट में रिफ्रेस्ट करता हूं और बूम गाइस से देखिए हमारा एक और डेटा है देखिए लास्ट में मैंने नाइन लिखा था विनोड एडिए था पा पहले बादा ना चाहूंगा मैं डेली ऐसे ओसम वीडियो से अप्लोड करता रहता हूं अभी तक अगर आपने मेरे चैनल था पर टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए का राट साइड में एक बेल आइक एक घंटी दिखाई देग ठीक है तो गया करो सिंपले एक निव फोल्ड करेट करते हैं पूरा एकदा मिस्क्राइब से हैं मैं यहां पर लिख देता हूं काईस अमन बैकेंड लिख देता हूं मैं सिंपल हमारा क्योंकि कम्प्लीट मन का बैकेंड इसमें यूज हो रहा है डैट इस नोड एक्स्प्र एक बाद जूम कर देता हूं सो काईस फोल्डर स्ट्रक्चर हम सबसे पहले देखने वाले सो आप बहुत ध्यान से देखें ठीक है सो मैंने अपना एक में रूट फोल्डर क्रेट कर लिया है डैट इस माइन बैकेंड सो मैं क्या करता हूं यहां पर चलता हूं सीडी मन बैक इंजिन लगने वाले तो वह सब मुझे इंस्ट्रॉल करना पड़ेगा राइट सो एन प्याम एक और चीज़ वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैंने अल्रेडी कंप्रीट बैक एंड रेस्पू ले पाई सब कुछ वीडियो कर चुका हूं यह जो एक वीडियो को जरू च सबसे पहले मुझे क्या लिखना पड़ेगा एंड में यहां पर चलूंगा हाइफन वाइट मुझे बार बार नेक्स नेक्स निकाना पड़ेगा आटोमेटिक सब कुछ बनके रेडी एंड अगर आप मैं आपको दिखाऊं सो हेर वी हैब आपकेस.json फाइल एंड आप बह इंस्टाल होना चीह नोड इंस्टाल होना चीह आपके सिस्टम में आशा करता हूँ कि आपने मेरे प्लेइलिस्ट को फॉलो किया होगा ठीक है तो आप मुझे वह सारे डिपेंडेंस को सिंपली इंस्टाल करना है तो कैसे देखो मैं आल राइट हीहां पर मुझे जाना आप अब पैकेज मैनेजर है इसके अंदर आपकेजस मिल जाएंग आप देख सकते हो एक्सप्रेस शो सिंपली एंप्यम आई एक्सप्रेस मेने बस इतना ही लिखा और कुछ नी सियलेस अब मुझे गाइस इसमें मॉंगूस भी चाहिए एंप्यम आय मॉंगूस तो इस तर अगर आपको उतना पुरा प्लेलिस्ट चेक आउट करने में समय लगता है तो यह जो मेरे प्रोजेक्ट है इसको एक बार अगर आप देखोगे आपके सारे डाउट किलर हो जाएंगे बिलिप में गाइस तो हमारे जितने भी आपकेजेस हमें चाहिए तो वह तो हमें मिल चुके अगर अब मैं आपको दिखाऊं सो हेर वी हाब और एक्सप्रेस हैंडल बार्स एंदेन ओर मॉंगू इतना मेरा काम होचुक है अभी मुझे क्या करना है अभ हमने इतना तो create करी लिया है simple ठीक है अभी मुझे इसके अंदर फोल्डर क्रेट करने पड़ेंगे तो गाइस जो मेरा सबसे पहला फोल्डर होगा वह होगा simply में चलता हूं इस तरी किसी cd not cd mkdir make directory and then source folder में create करो अपना MongoDB का कनेक्शन यूज़ कर सकूँ, models, हमें models and schema को define करना रहता है, तो उसके लिए मैंने अलग सा create कर लिया, simple, ठीक है, इतना मेरा काम हो चुक है, अभी बाकी कुछ नहीं, अभी इतना में कर देता हूँ, and अब मैं क्या करना चाहूँगा, इसी के अंदर मुझे एक new फाइल करना पड़ेगा, that is type null forward slash end मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, app.js, यह मेरा main file होगा, जिसके अंदर सब कुछ काम हो रहे होंगे, database models app.js, simple, ठीक है, चलो, अभी फिलाल इतना ही रखता हूँँ, बाकि हमें कुछ ज्यादा करना नहीं होगा, and हाँ, and guys, अब आप देखोगे कि मेरा main file हो, वो मेरा app.js है, ठीक है, so मैं क्या करना चाहूँगा, मुझे इस file को run करना रहता है, ठीक है, तो वो मैं कैसे run करता हूँ, मैं आपको बताता हूँँ, सबसे पहले, अब मुझे इस पर अपने express को configure करना पड़ेगा, so, it's super duper easy, that is, const express, तो उर जोम कर देता हूँ, इतना पाफ़ेक्ट रहेगा, we need to require our express package, so मैं चलता हूँ, यहाँ पर, and simply express, now guys, मुझे एक app नाम का constant variable क्रेट करना, with the help of express function, so, इसको इस तरह के से, all right guys, perfect, now, यह जो मेरा app है, इसके अंदर guys, express के जितने भी methods, जितने भी properties, सारे power आचुका, मैं इसकी मदद से बहुत कुछ कर सकता हूँ, suppose, एक second, यह कहां से आ गया, इसको हटाता हूँ, app.get, let's say, मेरा homepage मुझे विजिट करना, and that is, simply, अगर आप एक forward slash, या empty रखो के तो भी हो जाएगा, तो as it is, रख देता हूँ, so, यहाँ पर मेरा callback function, and already guys, हमने इसको पर वीडियो देख चुका है, अगर आपको नहीं idea की, app.get क्या चीज़ है, then guys, आपको वीडियो देखना ही पड़ेगा, all right, ठीक है, and here, वैसे भी बहुत जादा simple, get method की मदद से, में यह मेरा root होगा, and यहाँ पर मेरा callback function होगा, that is, simply, request, and then response object, and में यहाँ पर जब भी कुई homepage पर विजिट करेगा, response.send, उनको में लिख दूँगा, ठीक है, था, पर टेक्निकल स्पेलिंग से लिखना है, चलो, this is it, control, let's save करता हूँ, and now guys, हमें सर्वर को listen तो करवाना पड़ेगा, right, so मैं यहाँ पर चलता हूँ, app.listen, and किस port नमबर पे, चलो, देखो, मैं आपको एक चीज़ बता दो, आप चाहो तो directly, एक सेकेंड, आप चाहो तो guys, यहाँ पर directly 3000 लिख सकते हो, it will work perfectly, but problem है कि हमें सिर्फ इसको अपने local database तक ही सिमित नहीं रखना है, मैं चाहता हूँ, मेरे इस project को पूरी दूनिया देखे, राइट, so we need to host our project, तो जब हम host करेंगे, तब हम directly ऐसे, manually 3000, 8000 नहीं दे सकते, so हमें क्या चाहिए कि हमारा process automatic एक port number जनरेट करते, ताकि वो उस पे listen कर सके, तो मैं देखो क्या करता हूँ, यहाँ पर const port equal to guys, हमारे पास process है, ठीक है, in our node.js के अंदर process, dot environment variable, इन वे, उसके अंदर इस्तर की support, this is it guys, अब यह जो मैंने line लिखा guys, it will make sure कि हम जहाँ पर भी host करें, उसको एक ऐसा port number प्रोवाइड हो कि वो वहाँ पर हमारे project को host कर सके, basically, वहाँ पर वो run हो जाए, बस simple, and अगर हम अपने database पर कर रहे हैं, वो 3000 मैंने यहाँ पर as a option रख दे, इधर यह वाला, नहीं तो यह वाला, दोनों में से कोई ना कोई हो गई होगा, अब मैं यहाँ पर 3000 के वादे लिख दूँँगा, port, comma, simply देखो guys, it's super duper easy, अब एक second मुझे वापस callback function यहाँ पर चलाना पड़ेगा, and callback function इसलिए ताकि मैं बता सकूँ कि हम यहाँ पर क्या कर रहे है, हमारा connection successful हुआ या नहीं, तो simply server is running at port number, तीक है, आप कुछ भी लिख सकते हूँ, यहाँ पर मैं चलता हूँ, port number, and guys, मैं template इंजिनिस कर रहाँ, that is your ACMAScript 2015, 15, years, 6, आप कुछ भी कह सकते हूँ, तो इस तरी के साम बहुत इसलिए कर सकते हूँ, this is it, अभी मुझे इसको run करना है, ठीक है, so मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर चलता हूँ, all right, देखो, मुझे क्या करना है, source के बार चलना पहले तो, ठीक है, मैं अपने main root folder पर आच चुका हूँ, अब देखो, मैं यहाँ पर एक तरीका है, that is node, simply, and then source, forward slash, मेरा यह जो भी है, app.js, ठीक है, app.js, अगर मैं करता हूँ, तो boom, अब आप देख सकते हूँ, server is running at port number 3000, अब अगर मैं यहाँ पर चलता हूँ, इसके मुझे कोई need नहीं है, मैं यहाँ पर चलता हूँ, localhost 3000, तो आप देख सकते हूँ, hello from the thapa technical, यह वही है, जो मैंने यहाँ पर स्टिक से response बेज़ जा है, लेकिन guys, इसमें problem है, कि मुझे अब बार बार यह लिखना पड़ेगा, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर, ताकि मुझे बार बार लिखना ना पड़े, I mean इसको रन ना करना पड़े, हम यूज करेंगे node 1 को, जो हमने अल्डेडी देख चुका, अगेन वो भी ठीक है, it's simple, npm i node 1, बात खतम, अगर आपनी इंस्ट्रॉल नहीं किया है तो, ठीक है, लेकिन मैं तो अल्रेड इंस्ट्रॉल कर चुका है, इसको तो मैं क्या करता हूँ, package.json पर मुझे आना है, कॉमा, इस तरह के से, आप हम एक new script आड़ करने जा रहे हैं, जब भी आप इस तरह के से script के अंदर एड करते हो, कुछ new key value pair वाली जो प्रॉपर्टी है यह, अगर उसको run करना हो ना, तो npm run, उसके बाद आप यहाँ पर चाहे तो test, या dab, इस तरह के से आपको इसको करना रहता है, अब आप देख सकते हो कि मेरा यह बहुत अच्छे से run और आप मुझे कुछ tension ने लेना, जब जब मैं चेंज करूंगा, मैं अब दिखा देता हो एक बार तो, मैं अगर यहाँ पर चलता हूँ, थापा टेक्निकल, देखो गाइस, मैं वापस control as save करता हूँ, तो देखो, अब आटोमेटिक होने वाला है, मुझे अब tension वाली बात नहीं है, ठीके, सो मेरा इतना काम हो चुका है, अभी मुझे क्या करना है, अब मुझे अपने database पे चलना है, इसके अंदर new file करता हूँ, यहाँ पर गाइस, मैं नाम लिख देता हूँ, con, 1 second, con.js, अब मुझे अपने database के साथ connect करना है, अपने इस express application को, ठीक है, तो कैसे वोगाइस, देखो गाइस, इस अगें super duper easy, that is simply const mongoose equal to require mongoose करना है, आपको simply यहाँ पर, and that is your mongoose, इतना simple, and guys, इसके अंदर we have a method, जिसका नाम है connect, उसकी मदद से हम बहुत easily connect कर सकते हैं, ठीक है, so मैं चलता हूँ, connect, इसके अंदर आप देखो guys, हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले तो अपना यह जो, आप कह सकते हूँ, mongodb जो compass है, else, अगर आपके पास mongodb compass नहीं तो आप cmd पर आ सकते हो, and I really hope कि आपने already mongo install कर चुका है, अगर आपने नहीं किया तो मेरे mongodb playlist को जरूँ विजिट कीजएगा, आप simply mongo लिखोगे, तो कैसा आपका server रन हो चुका होता है, simply open पे click करूँगा, आप देख सकते हूँ, plugins जो हो रहे हैं यहाँ पे, वो basically load हो रहा है, and the moment plugins load हो जाता है, तब guys आप देख सकते हूँ, localhost, colon 27017, ठीक है, यह basically, यह हमारा main localhost है, and यह port number by default है, हमें इसी को ही connect करना है, तो देखो कैसे, यहाँ पे आपको double quotes रिखना है, आपको लिखना पड़ेगा है, इस तरीकिसे, mongodb, colon, forward slash, forward slash, अभी मैंने आपको दिखाया, तो simply आपको लिखना पड़ेगा है, तरीकिसे, localhost, spelling से लिखना है, colon 27017, this is it guys, now after the forward slash, finally वो घड़ी आठ चुकी की, आप यह जो आप registration form हम create करें, यह जो registration form हम create करें, इसका database का नाम आप क्या रखना चाओगे, तो वो database का नाम आप हम यहाँ पे आड़ करने वाले, मैं यहाँ पे चालता हूँ, मैं लिख देता हूँ, simply, आप याइस क्या नाम दो इसको मैं, ठीक है, यूटूब एम्पलोई, आप कुछ भी दे सकती है, यूटूब एम्पलोई दे देता हूँ, आप यूटूब रजिस्टरेशन दे देता हूँ, यार मैं, यूटूब आपको बात में बाता हूँ, यह हमें अभी नीची फिलाल, लेकिन, मैं यह पे चलता हूँ, यूटू यूटूब पार्सर, इसको मुझे टूरू करना है, ठीक है, मैं अगेन चलता हूँ, इसको भी मैं टूरू कर देता हूँ, एक और रह गया है, यह दाटी, इसको मैं बात में बाता हूँगा, क्योंकि बेसिकली जब हम अपडेट, मैं बेसिकली जब हम पैच, या पूट, एस्टीटीप रिक्वेस्ट आपको जब हम कॉल करते तब हमें उसकी नीट परते फिलाल, अभी हमें उसकी नीट नहीं है, लेकिन इतना है आपको याद अखना कि यह जो connect method है, basically, यह हमें एक promise return करा, it means future में हमें यह data देने वाला है, so मैं इसको इसको get कर सकता हूँ, then, ठीक है, again, curly braces, यहाँ पर मैं callback function यूश करा हूँ, simply, मैं यहाँ पर simply इस्तर की से लिख सकता हूँ, मालू मैं कि लॉग में चलूँगा, again, same हो यह connection, successful, मैं मतलब बहुत इस्तर की से लिख सकता हूँ, and if there is no connection, कुछ error हो गया, basically, अगर promise fulfilled हो जाता है, तो यह data अगर promise reject हो गया, सिर्फ दो ही तो है, अगर आप अपने दोसको promise करोगे, या तो आप उसको निवाओगे, या तो तोड़ दोगे, शिर्म हो यह promise fulfilled, या तो reject, simple, ठीक है, अब मैं यहाँ पर चलता हूँ, and इसका एक अलग सा तरीका है, बेसिकली हो यह fat arrow function, यहाँ पर हम एक e या event, आप कुछ भी not event, हम यहाँ पर error को get कर सकते हैं, ठीक है, and मैं वह ही करूँगा, simply console.log मैं चलता हूँ, यहाँ पर इस तरीकी से, and उस उस e को मैं pass कर सकता हूँ, नहीं तो मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पर मैं अपना खुद का भी error पास कर सकता हूँ, that is no connection, मतलब connection successful नहीं हुआ, this is it, simple, so guys, मैंने अपने express application को, vongodb के साथ connect कर लिया है, and मैंने अपना database भी यहाँ पर create कर लिया, that is due to registration, अभी मुझे क्या करना है, यह जो मेरा file है, उसको मुझे यहाँ पर include करना है, so मैं यहाँ पर चलता हूँ, इस तरके से guys, बहुत इजली require कर सकता हूँ, require double colon, या single colon dot forward slash के अंदर database forward slash के अंदर connection, this is it, control has save करता हूँ, but अब आप यहाँ पर देखोगे, boom guys, इस ही देखे, connection successful, it means मैंने अपने database के साथ, perfectly connection successful create कर लिया है, so guys, मेरा port number 3000 पर मेरा server running कर रहा है, हमने हमारा, 1 second, spelling wrong है, लेकिन the moment, save करता हूँ, अब connection, 1 second, फिर से 0 लिग दिया, अब connection successful, so guys, database and हमारा express एक्दम ready हो चुका है, अब हमें चाहिए, यह form कहां से लिके आए हम, right, तो दिखे, it's super duper easy, मैं यहां पर चलता हूँ, अब मुझे क्या करना देखो, मुझे, ठीक मेरा जो main, यह जो man back end है, ठीक है, अब भी जो मैं आपको थुई देर पहले एक दम starting में दिखाया था, mkdir, अब नहीं तो simply वहाँ पर क्लिक करके new folder, आपको public नाम का एक folder create करना पड़ेगा, और public ही उसको आपको नाम देना है, ठीक है, simple, इसके अदर मैं चलता हूँ, न्यूव फाइल कर लेता हूँ, that is index.html, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर चलता हूँ, पेज है, वो रन हो जाए, simple, मैं बस इतना चाहूँगा भी, मैं यहाँ पर जो hello from thapa technical है, मैं वो नहीं चाहूँगा, मुझे मेरा index.html का यह जो फाइले में चाहता हूँ, कि वो रन हो जाए, मैं बहुत इसली कर सकता हूँ, देखो कैसे, यह जो पार्ट है, ठीक है, इस से ठीक उपर मुझे जाना है, यहाँ पर बस मुझे वन लाइन अफ को डिखना, that is, const नहीं, app.use, अब आपको अपने express application को यह बोलना है, कि मैंने एक static, यहनो, फोलर क्रेट कर लिया है, मुझे उसको यूज करना है, simple, so मैंने express application को बोला, क्या मैं यूज कर सकता हूँ, express के अंदर, मैंने static करके, एक फोलर करेट कर चुका है, this is it, मुझे उस फोलर का पाथ, यहाँ पर डिफाइन करना है, and मैं बहुत इजली कर सकता हूँ, and that is, simply, ठीक, इसके नीचे आता हूँ, देखो कैसे, const, ठीक है, गाइस, यह जो कुछ पार्ट है, मैं बताना चाहूँगा, मैंने अल्डेडी यहाँ पर बता चुका है, इस वाले वीडियो में, complete web development वाले वीडियो, इसलिए मैंने का, इसका 60%, तो अभी आपको यहाँ पर लगने ही वाला, तो यह सब मैंने यहाँ पर बताया था, यह क्या है, क्या नहीं है, and playlist पे भी हमने इसको चेक कर चुका है, क्योंकि मैं थोड़ा जल्दी जरूर बता रहा हूँ, क्योंकि हमारा आज main focus ही रहेगा, कि यह registration form का data को कैसे हम get करे, and database भी store करे, ना कि यह सब की यह कैसे बन रहा, क्योंकि हमने अल्रेडी देख चुका ही, यही तो है वो वीडियो, यह हमने अल्रेडी देख चुका यह सब तो, हैकिनि फिर भी आपको बिल्कुल डाउट ना हो, यह वीडियो एक्दम पॉफेक्ट रहे, and YouTube में बेस्ट रहे, उसके लिए मैं यह सब कर रहा हूँ, simply, ठीक है, so const, देखो, बहुत इजली में कर सकता हूँ, and that is static path.join, आप देख सकते हूँ, मुझे, you know, वो automatic जो suggestion आता है, वो नहीं आ रहा है, because यह जो path है, यह भी एक inbuilt module है, note के अंदर, so मुझे इसको भी require करना पड़ेगा, so const path equal to required, मैं चलता हूँ, and यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, इस तरह के save path, simple, ठीक है, एक second, यहाँ पर यह red क्यों दिखा रहा है, all right guys, spelling wrong है, that's why, अब अब अगर मैं यहाँ पर चलता हूँ, dot and boom guys, मुझे आप join आगी, मैं यहाँ पर चलता हूँ, underscore, the name, basically, यह हमारा module wrapper function है, note के अंदर, basically, हमें यह क्या कर रहा होता है, मैं यहाँ पर चलता हूँ, एक बार, फिलाल के लिए, इसको मैं कमेंटी कर देता हूँ, इसको भी मुझे कमेंट करना पड़ेगा, else मुझे error आएगा, महाँ पर, log, ठीक है, यह जो कुछ मैंने अभी just लिखा है, इसको copy करता हूँ, आप लोगों के लिए paste करता हूँ, अगर मैं यहाँ पर चलता हूँ, and this is it, आप बहुत क्रियली देख सकते हो, यह मेरा main drive है, node.js, olympic, API, क्योंकि मैंने आपको API के उपर भी वीडियो बना के दिखा था, complete वाला याद है, उसके अंदर मैंने एक फोल्डर क्रेट किया है, month backend and then source, मुझे क्या चाहिए, month backend के अंदर, and मुझे अब यहाँ पर पॉब्लिक लिद देना, control and save, अब मेरे को perfect वो code मिल रहा, I mean वो path मिल रहा, जो मुझे चाहिए था, मेरे static वाले के लिए, simple इसको मैं हटाता हूँ, तो मुझे इसको copy करनी है, यहाँ पर मुझे इसको paste करनी है, इस तेखी से, alright, सब कुछ perfect, अब यह console वाला part हटा देता हूँ, इसको मैं uncomment कर देता हूँ, यहाँ से इसको मैं close कर देता हूँ, और यह जो मेरा path है, उसको मैं यहाँ पर add कर देता हूँ, this is it, इतना simple, अब अब अगर मैं यहाँ पर चलता हूँ, इसको रिफ्रेश करता हूँ, थापा टेकनिकल मन बेकेंड, यह कहाँ से मिल रहा है, वो मुझे यहाँ से मिल रहा है, कितनी easily आप static website को host कर सकते हैं, and static अब पार्ट तो देखो, इस complete भी हो गया, इतना easy था यह, है कि नी, एक second, चलो ठीक है, अभी मुझे क्या करना का, इस मुझे सिर्फ इतना नहीं चाहिए, मुझे basically क्या करना रहेगा, कि मुझे public के इंदर खाली, CSS का जो code है, वो add करना है, इसलिए मैंने यह create की थी, so new folder, CSS, new file style.css, perfect, देखो, यह क्या है, एक h1 है, copy h1, मैं यहाँ पर simply से किसी जा कि, इसका जो color है वो red कर सकता हूँ, control है save कर देता हूँ, मुझे उसको यहाँ पर add करना पड़ेगा, तब ही तो मैं इसको यूज कर सकूँगा, so link मैं मुझे CSS का चीए, and यहाँ पर मुझे CSS forward slash style.css, इतना easy the moment में refresh करता अब वो, it means कि अब मैं अपने इस project के अंदर complete, जो मेरा static website जब हम करते थे पहले, तो वो यहाँ पर add हो चुका है, and public folder के अंदर में जो कुछ भी, अगर आपके पास अपना खुद का static website है, अगर उसका source code है, जिसमें आपने सिर्फ HTML, CSS, JavaScript या बूस्ट्राइप, even बूस्ट्राइप भी अगर उसके है, सिर्फ यहाँ पर लाके रख दीजिए, public folder के अंदर, app.js में बस इतना आपको लिखना है, express.static, and उस public folder का आपको पास देना है, and आपका website, you know, आपके है सेक्ट हो कि मैंने Node.js की मादब से website क्रेट कर लिया, as a backend, मालब इतना इजी है, static ओला, है कि नहीं, चलो, ठीक है, यह जो index.test है, हमें लगाए सिसके मुझे कोई need नहीं है, इसको मैं delete करने वाला हूँ, क्योंकि हम जो कुछ करने वाले, मन पर मैं चलूँगा, मेरा जो main root folder है, एक new folder क्रेट करूँगा, जिसका नाम होगा, guys, views, ठीक है, यह आपको make sure करना कि, अगर आपको template engine यूज़ करना है, तो आपको अपना folder का नाम, views रखना ही पड़ेगा, ठीक है, मैं क्या करता है, यूज़ करने एक new file character, तो सेम वही index वाला, लेकिन अब मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा, hbs, अब आपको पता चल गया होगा, basically handlebars, यह template engine यूज़ कर रहा हूँ है, यूनो, and guys, यह भी html ही है, अगर जो अभी 3 तर पहले, मैंने जो index.html में लिखा था, public folder के अंदर, नहीं, मुझे as a node.js भी उस पर यूज़ करना है, तो उसके लिए मुझे dot.html से थोड़ा और बैटर चाहिए, that's why we have our template engine, जिसको आप मैंने लिख दी, index.hbs, आपने pug सुनाओगा, आपने EGS सुनाओगा, here we have handlebars, hbs, simple, and mustache का आपको यहाँ पर उसका जो है icon दिखाई दे रहा है, ठीक है, control s, save करता हूँ, simple, अभी मुझे क्या करना है, यहाँ पर save मुझे चीज़ कर सकता हूँ, हमें h1, यह लिखा था, thapa technical, one backend, copy करता हूँ, control s, save करता हूँ, अभी देखो guys, अभी अगर मैं यहाँ पर refresh करता हूँ, so hello from thapa technical, लेकिन मैं तो यह नहीं लिखा, मैं तो चाहता था, कि thapa technical, one backend आए, right, but हमें क्या आ रहा है, hello from thapa technical, and उसका reason यह है, अगर मैं source पर चलता हूँ, I mean, एक काम करता हूँ, यहाँ पर बहुत, देखो connection तो complete हो चुका है, package.json complete हो चुका है, इसकी अभी फिलाल मुझे need नहीं है, इसको मुझे as it is रखना है, and here we have app.json, देखो, express कैसे काम कर रहोता है बताने से, कि अगर मैं express.static सबसे top पर लिख रहा हूँ, तो वो यह चेक करेगा कि index.html का file है या नहीं, अगर होता, तो वो public के अंदर index.html में जो कुछ भी लिखता, वो यहाँ पर सो हो जाता, फिलाल मैंने उसको delete कर दी, तो उसने क्या क्या है, इस line को pass कर दिया, उसके बाद इसने ये चेक किया कि उसके बाद क्या है, अगेन ये जो है, ये भी आपका index को ही, you know, mention कर रहा होता है, you know, तो अगर आप ये लिखो, ना लिखो, ये आपका by default index page ही रहता है, तो उसने hello from the thapa technical, मुझे ये वाला output दे दिया, you know, तो यहाँ से मुझे वो data मिल रहा है, लेकिन अब मुझे अपने express application को ये बताना पड़ेगा, चलो ठीक है, ये तो एक मैंने, अब कह सकते हूँ, ये एक backup है, कल के दिन अगर कुछ wrong हो गया, यहाँ पे मेरे views या template engine के साथ, तब मेरा ये जो backup वाला code है, यहाँ पे मैं दिखा सकता हूँ, कि there is some technical error, या server is down, कुछ भी हो, लेकिन मुझे फिलाल भी ये चाहिए, अगर मैं अपना main localhost 3000 लिखता हूँ, तो मेरा जो by default index वाला जो page हो ये होना चीए, तो कैसे होगा, देखो guys, इट्स अगें बहुत ही ज़्यादा simple है, ठीक है, आपको बस उसके लिए करना ये है, कि अब आपको अगें अपने express application को ये बात आना पड़ेगा, जैसे पहले आप static use कर रहे थे, यहाँ पे आपको आना है, app.use, अब मुझे views उस करना है, simple, and use का नहीं मतलब बोलने से use नहीं लिखना तो मुझे, basically अब मुझे set करना पड़ेगा, अपने इस view engine को, ठीक है, यह view engine बहुत ही जाद important है, so मैं यहाँ पे चलता हूँ, इस तर किसी देखो में क्या लिखता हूँ, view, engine, and अब मुझे अपने express application को यह बताना पड़ेगा, कि मैं handlebar यूज कर रहा हूँ, ठीक है, तो मेरा जो by default जो view engine होगा, वो होगा मेरा handlebar, simple, आपको इस तर किसी hbs लिख देना, and आपका काम हो जाएगा, and guys, इसको भी make sure को, और इस तर किसा आप quotes के अंदर लिख रहे हो, simple, ठीक है, this is it, इतना मेरा काम हो गया है, अब मुझे यह है कि, मुझे अगर यह index.sbs वाला by default localhost 3000 लिखने पर दिखना चाहिए, तो उसके लिए पता है मैं क्या करूंगा, now, instead of यह जो response.send है, बस इसके बदले मुझे response.render लिखना पड़ेगा, यह जो hello from the thapa technical वाला जो part है, इसके बदले response.render मलताब, अब आपको किस फाइल को render करना है, हमें index.hbs को, तो मैं index लिख दूँगा, this is it, तो यह लिखने का मेरा मलतलब यह है, कि मैं चाहूंगा कि मेरा जो index.hbs वाला जो फाइल है, वो render हो जाए, basically वो दिखा दिया जाए, तो guys, simply control and save करना है, and already हमने set कर दिया अपने view engine को, that is, sbs, तो यह बहुत easily work करेगा, so 3, 2, 1, and boom, ऐसे देखे, था पर technical month back end, now, अब मेरा जो by default, पहले public के अंदर index वाला था, उसके बाद जो यह app के अंदर था, वो सब जा चुका, अब मेरा by default index.hbs आच चुका है, ठीक है, so guys, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूंगा, that is, कि यह जो static वाला part है, वो हम नहीं देखने वाले, ठीक है, I mean, यह वाला part मैं आपको बताना चाहा रहा था, and that is, एक सेकेंट, यह all that guys, मैं आपको चाकिव नहीं दिखा सकता, क्योंकि दोनों मेरे same localhost पे work कर रहा है, and हाँ, एक काम में जरू कर सकता हूँ, कि instead of 3000, इसको अगर मैं 8000 पे कर दूँ, तो वो काम हो जाएगा, लेकिन guys, अब मुझे वापस उस file को भी run करना पड़ेगा, वो मैं नहीं करना चाहता भी, ठीक है, तो देखो अभी मैं क्या करता हूँ, in Node.js guys, सिर्फ इतने से काम नहीं चलता, अब let's imagine, मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, वापस, ठीक है, राइट क्लिक, न्यू फाइल, लेट से लॉग इन का एक मेन्यू फाइल कर लेता हूँ, so login.hbs, ठीक है, वापस में चलता हूँ, एक न्यू फाइल करता हूँ, लेट स गो वित रजिस्टर वाला, so रजिस्टर, एक काम करता हूँ, रजिस्टर ही रख देते हैं, ठीक है, ठीक है, रजिस्टर.hbs, ठीक है, अभी लेट से इन तीनों में, हमारा नैब बार एक दम कॉमन है, ठीक है, तो वो जो एक कॉमन वाला जो कोड रहता है, इसको मुझे तीनों में बार बार ना लिखना पड़े, for that we have a partials in Node.js, तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, यह जो मेरा views जो folder है, इसको guys मैं rename करके, यहाँ पर मैं इसे किसे लिख देता हूँ, templates, templates, ठीक है, मैंने templates बना दी, इसके अंदर आप मैं दो new folder create करने जा रहा हूँ, that is again आपका views, and यहाँ पर एक और new folder होगा, that is your partials, and इसका नाम यह partials ही होना चीए, so guys अभी यह index को मैंने, इस तरीके से basically जो भी मेरा code में आप इसको, इस तरीके से views folder के अंदर move कर रहा हूँ, this is it, अगर आप दियान से दखोगे, तो आप templates के अंदर parcels, and views, and views के अंदर हमारा जो पहले code था, वो as it is है, ठीके अभी मैं parcels पे चलता हूँ, एक new file create करता हूँ, let's go with navbar.hbsc लिखना पड़ेगा, again आपको यहाँ पे, and let's say guys, यहाँ पे मेरे पास navbar के कुछ code होँगे, मैं यहाँ पे simply लिख देता हूँ, let's go with h1 again, navbar वाला code, ठीके मैं कुछ भी लिख सकता हूँ, navbar का code, ठीके, control, let's save कर देता हूँ, same यह piece of code को मैं अगर यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीके, and then आपको greater than का sign देना है, and आपको simply उस फाइल का नाम लिख देना है, navbar, this is it, इतना simple है यह, control, let's save, ठीक है, यह जो navbar है, बस इस तरिके साब को लिख देना है, and यह जो double curly braces, you know, and then यह जो sign ए, operator है greater than का, यह कैसे by default उन्होंने बना दिया है, अगर आप PHP उस करते हो, तो आप कुछ इस तरिके से लिखते हो, PHP and इस तरिके साब उसको close कर देते, तो हम यह क्यों लिखते है, यह भाई PHP उन्होंने रूल बनाए, इस तरिके साब अपने back-end का code उस करो, and अगर आपको यह जो पार्ट है, PHP में अगर आपने बहुत किया था, आप इस तरिके से include उस करते थे, तो वो जो include वाला काम वो यह यहाँ पर कर रहा है फिलाल अभी, ठीके से nap-bar मैंने उसकी, अब देखो guys, अब अगर मैं यहाँ पर चलता हूँ, एक सेकेंड यहाँ पर refresh करता हो guys, मुझे error आ रहा है, यह बता रहा है, यह बता रहा है, फेल टू लुक अप व्यू इंडेक्स, एंड वो इसलिए क्योंकि पहले जो मेरा व्यूस था, वो नॉर्मल मेरे मन बेकेंड जो मेरा root folder उसके अंदर था, but now मेरा यह जो व्यूस करके जो मेरा फोल्डर है, वो टैंपलेट्स नाम के फोल्डर के अंदर है, तो मुझे अगेन अपने हमारा जो main express application उसको बताना पड़ेगा ना, तो मैं क्या करता हूँ, अगेन इसको मैं करता हूँ, ठीक है, and instead of public, I have to go with a template, ठीक है, and then forward slash मुझे views जाना पड़ेगा इस तरही से, ठीक है, अब भी मेरा जो पहले views था, वो मैंने path पहले defined नहीं की हूँ, क्योंकि express उसको automatic, you know, get कर रहा था, लेकिन अब वो templates नाम के फोल्डर के अंदर है, तो इस तरही से guys, मैंने इसको get की, ये जो मेरा part है, इसको मैं copy करता हूँ, अब बहुत द्यांसे सुनो, आप में क्या करने वाला हूँ, देखो, पहले तो simple था, बट अब मुझे अपने express को ये बताना है, कि अब मेरा जो views है, वो change हो चुका है, अब उसका path कुछ और है, तो वो मुझे अपने express को बताना है, सो मैं कैसे बता हमगा, देखोगा, again it's simple, ठीक है, मैं simply लिख दूँगा, app.set, ठीक है, मेरा ये जो views था पहले, views नाम का जो folder था, अब वो मेरा ये वाला folder बन चुका है, पहले जो views था, अब वो ये हो चुका, तो हम express application को ये बोल रहे है, instead of looking for views नाम का folder, अब इस route को एक बार visit करना, और वहाँ पर जो आपको मिलता है, उस पे आपको जाके रन करवा देना है, क्योंकि अगर वो इस पे जाएगा, तो उसको अगें templates के अंदर views वाला ही folder मिलने वाला है, तो guys, आप सब कुछ ठीक हो चुका, लेकिन एक error आएगा, और वो error आप ये है, कि ये जो आप देख सकते हैं, इसने बताया कि नहीं, the particular nav bar could not be found, sorry, not particular, the partial nav bar, ये देखो guys, ये खुद बता आ रहा, partials मैं आपको तब से बोल रहा था, we have a partials file, तो बोल रहा कि ये जो partials nav bar वो उनको मिल नहीं रहा है, वो उनको इसलिए नहीं मिल रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पे तो एकदम अच्छे से स्को एड़ कर देए, ये अपने end से तो एकदम पॉफेक्ट है, लेकिन अभी तेख हमने express को ये नहीं बताया, कि हम अब partials भी यूज़ कर रहे हैं, अपने express application के अंदर, तो उसके लिए सबसे पहले हमें ये करना पड़ेगा, we need to require hbs, so hbs equal to require आपको जाना पड़ेगा, and hbs को require करना पड़ेगा, handlebars को, एक second control है, save and not super duper easy, ठीक इसके नीचे में चलता हूँ, अब मैं पता क्या करना है, hbs.we need to register the partial files, this is it, and यहाँ पर मुझे चलके खाली, उसका path add करना पड़ेगा, simple, तो same है यह path उसका, तो असा कम जूम कर देता हूँ, views के बदले मुझे यहाँ पर लिखना पड़ेगा, इस तरीके से partials, इसको मैं कर लेता हूँ, copy, and यहाँ पर मैं कर देता हूँ, paste, आप खुद ही देख सकतो का, कितना simple था, this is it, अब अगर मैं refresh करता हूँ, बूम, ऐसे देखो, napbar का code, थापर टेकनिकल, मन बेकेंड, अब बेस्ट पार्ट पता हूँ, बेस्ट पार्ट यह, कि यह जो napbar का जो code है, वो basically, उसके अंदर है भी नहीं वो, मैं तो खाली उसको call किया, कल के दिन, अगर मैं यहाँ पर चलता हूँ, मज़ा आ गया, मज़ा आ गया, क्योंकि मज़ा ही आ रहा हूँ, इस तरह किसे लिखता हूँ, अगर अप मैं refresh करता हूँ, देखो, एक सेकेंड, अब एक और बहुत इंपोर्टन पार्ट आने वाला, मज़ा आ जाएगा, अब देखो, क्या हो रहा है, कि अगर मैं यहाँ पर चलता हूँ, ठीके, देखो, यह मेरा app.js है, एक बार मैं control.js सेब करता हूँ, code उसको run कर रहा है, basically, node 1 उसको वापस से run कर रहा हूँ, restart कर रहा हूँ, लेकिन, just, अभी मैंने यह जो मेरा HBS, यह तो पहले था JS, now it's your handlebars, that is HBS, अगर control.js सेब कर रहा हूँ, आप देख सकते हूँ, कुछ नहीं हो रहा है, ठीके, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वापस package.json पर आपको चलना है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा add करना पड़ेगा, that is कि एक extension मुझे add करना है, extension flagman add की, JS के file को तो आप run कर रहे हो, लेकिन साथे साथ HBS वाले जितने extension होंगे, उसके file को भी आपको run करना है, simple, अब देखो, अब क्या होता है, मैं यहाँ पर चलता हूँ, HBS, Ctrl S save, अब यह कुछ नहीं होगा, लेकिन एक बार देखो guys, आपको एक बार quit तो करना ही पड़ेगा, अब वापस जब आप उसको run करोगे, ठीक है, देखो, उस normal है, आ गया new, Ctrl S save, यह देखो guys, अब वो हो चुका है, अब अगर मैं refresh करता हूँ, तो मज़ा आ गया new, this is it, हमारे इतना part complete हो चुका guys, अब almost हमने 50% part complete कर ली है, अब वो घड़ी आ चुकी, जो मैं आपको बताने वाला था, क्योंकि हमने सब कुछ देख लिया, जो basic था, सब कुछ हमने views समझ लिए, template engine समझ लिए, हमने parser समझ लिए, अब खाली मुझे static code ही चाहिए, ठीक है, so मैं क्या करता हूँ, login को हटाता हूँ, अभी फिलाल मैं नब बार को हटा रहा हूँ, फिलाल मैं अभी package को हटा रहा हूँ, अब यह जो मेरा register.hbs है, उसको भी फिलाल अभी मैं हटा रहा हूँ, खाली index को मैं रख रहा हूँ, क्योंकि मुझे क्या करना पड़ेगा, login के अंदर already यह जो index वाला जो code है, इसको copy करके मैं यहाँ पे guys, completely paste करने वाला हूँ, ठीक है, एंद यह जो registration वाला जो, एक सेगे, not यह वाला registration, इसके अंदर यह जो registration वाला जो code है, उसको copy करके मैं अपने register वाले के अंदर paste करने आवा, this is it guys, ठीक है, एंद इसके अंदर जो यह source नाम का folder है, sorry, not source, public के अंदर CSS के अंदर style वाला जो code है, उसको मैं copy करूँगा, मेरा यह जो style.css है, वापे मैं इसको paste कर दूँगा, this is it, ठीक है, let's see क्या होता है, मैं यहाँ पर चलता हूँ, अगर refresh करता हूँ, आप देख सकती हो, the particular header could not be found, अब भी उनको, यह जो header करके वो उनको नहीं मिल रहा है, आपको इसको extension देना पड़ेगा, rename.hbs, this is it, control s, save करता हूँ, अब अगर मैं refresh करता हूँ, तो क्या होता, आप देख सकती हो guys, अब हमें कुछ वो इस तरी के से दिखाई दे रहा है, ठीक है, चलो ठीक है, at least इतना तो हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है, जो पहले वाला, अभी जो new napbar है, वो नहीं, मेरा जो new napbar होगा, guys, ये सब मैं इसलिए कर रहा हूँ, क्योंकि ये pure HTML है, इसमें कुछ भी आपको ऐसा express, mongodb, mongodb, इससे कुछ लेना देना ही नहीं है, तो simply उसको copy की, अपने वाले napbar पर आता हूँ, and then paste कर देता हूँ, this is it, guys, so, हमारा इतना काम हो चुक है, अब अगर मैं refresh करता हूँ, so, guys, अब आप देख सकते हूँ, कि ये मेरा जो page है, कुछ वो इस्तिरगे से दिखाई दे रहा है, and cannot get registration, ठीक है, so, अब इस पार्ट को मैं हटा देता हूँ, जो है as it is है, अब बहुत ज़्यादा simple है, देखो, control एच सेप कर रहा हूँ, देखो, guys, ये जो मेरा home page है, यहाँ पर, ये मेरा home, and ये मेरा registration, registration पर जब मैं क्लिक करूँगा, तो वो बता रहा है, cannot get registration वाला page, क्योंकि हमारे इसमें registration करके नहीं, register वाला page है, ठीक है, तो आप देख सकते हूँ, ये मेरा home page है, navbar as it is रहेगा, ठीक है, navbar के अंदर ही तो ये हमारा URL है, अब आपको पता चला, navbar को मैंने अल्रेडी गेट कर रहा है, so, navbar.hbs, यहाँ पर आप देख सकते हूँ, मेरा basically इतना ही है, home, login and registration, home, login and then registration, so, instead of registration, I will go and write register, ctrl s save, refresh करता हूँ, ठीक है, अब अगर मैं यहाँ पर चलता हूँ, तो आप देख सकते हूँ, register है, and this is it guys, cannot get register, अभी ये cannot get register बता रहा है, but it's totally fine, हमें उससे कोई problem नी होगा अभी, क्योंकि अभी css का part तो complete हो चुका है, यह जो मेरा header वाला part है, यह एकदम perfect है, and एक चीज याद रखो कि, जो css का code है, जो हमारे public folder के अंदर था, and उसके अंदर में एक css folder बनाया है, उसके अंदर style.css है, तो उसके code को पाना हो ना, तो simply guys, आप भी उसके अंदर जाके भी बहुत easily, इस तरह की से simply, अगर मैं आपको दिखाता हूँ, अब simply जैसे हम normal path आते, css forward slash style.css, अगर आप लिखते हो, तो बहुत easily हमें वो मिल जाता है, so again इसको मैं close करता हूँ guys, ये वाला जो पार्ट है, बहुत easily मैं अब इसको handle कर सकता हूँ, क्योंकि हमने already आपको यादे, मैंने आपको complete respool API बताया था, अब हमें बस वो ही करना है, get करना, अब हमें उस page को read करना है, योना हमने वो देखा था, read कैसे करेंगा, using get method, तो बहुत easily कर सकता हूँ, क्योंकि वो भी हमें यही बोल रहा हूँ, cannot get register, चलो ठीक है, अब भी अपना जो app.js है, again source, app.js के अंदर आना है, अब भी मुझे क्या करना है, हमने already हमारा जो main page, उसको तो define कर दिया है, index page, इसके निचे है ये app.get, आपका root forward slash register, comma callback function आपका यहाँ पे, इस तरी किसे simple, and यहाँ पे here we have two objects, request, ठीक है, comma response, and इसको as it is रखता हूँ guys, अभी मैं यहाँ पे चलता हूँ, देखो, मुझे simply क्या करना है, response.render, render, यहाँ पे मुझे चलना है, simply उस फाइल का नाम देना है, that is register, register, perfect, इस तरी कैसे control आपको बाकी कुछ नहीं, इतना ज्यादा simple था, and हाँ dot नहीं होगा, यहाँ पे forward slash होगा, control आपको अगर इसको मैं refresh करता हूँ, and boom guys, इस ही देखे, हमारा login form एकदम ready हो चुका है, देखो, मेरा login form एकदम perfect ready है, ठीक, एक और बास जूम कर देता हूँ, this is it, so guys, अब हमें यह देखना है कि, user अगर यहाँ पे कुछ भी data फिल करता है, तो वो data मुझे कैसे मिलेगा, ठीक, and यह registration form मैं आपको दिखाता हूँ, आप इसका बिल्कुल टैंसा मत दीजिए, अगर मैं आपको लेकर चलता हूँ, मैंने कुछ कहीं यूज नहीं कि, मतलब मेरा node mongo का दूर दूर तक लेना देना नहीं, इस code में, इस पियोर bootstrap and HTML मैंने यूज किया हूँ, simply यह देखो, so bootstrap 4 मैं यहां पर चलता हूँ, इस तरीके से bootstrap 4, अब देख सकते हैं, here we have our bootstrap 4, and believe me guys, मैंने bootstrap 4 के उपर complete video बना है, सिर्फ bootstrap 4 का या मिन तो bootstrap 5 के उपर भी complete video बना चुका है, तो आप जरू चेक आउट कीजिएगा उसको, अब आपको बस इतना यात रखना है कि आप चाब तो जैसा भी form create कीजिए यह CSS में स्टैल किया हूआ है, अब फिलाल मुझे सिर्फ इतने से ध्यान देना input fields से, एक चीज यात रखो जब भी आप यह form create कर रहे हूँ, ठीक है, देखो, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, मैंने एक form create की इस तरीके से, एंड उस form के अंदर का इस बहुत सारे attribute होते है, जिस में से बहुत ही जात important attribute है आपका action, तो मैंने क्या लिख रहा है यहाँ पे, forward slash registration, मुझे forward slash registration नहीं चाहिए, मुझे चाहिए register, क्योंकि मेरा register वाला page है, मैं चाहूँगा कि वो इस page पे visit करे, using a method जिसका नाम होगा post, क्योंकि अगर आपको याद होगा, अगर आपने मेरे complete जो resplool API में आपको बता है था, इसमें basically हमें call operation करना रहता है, create, read, update and delete, create मतलब हमें अपना खुद का data, database पे store करना है, तो उसके लिए हम क्या use करते, post method and अब भी तुई दिर पहले, कुछ अगर मुझे read करना हो, तो उसके लिए हम use करते, get method, तो ये जो मेरा register है, मैंने जहां पे already get method उसकर चुका है, अगर आपको फिर भी doubt आ रहा है, मैंने क्या लिख दिया, आप बिल्कुल टैंसा मतलोगा, इसे बहुत ही ज़्याद है, सिंपल यार क्योंकि इसमें, बूस्ट्राप के अलावा कुछ है ही नहीं, एद देखो form, आगे आपका email ID, पास्वर्ड, वो ही तो हाई है, आपका input type, email, form, control, सब कुछ से, यही से मैंने copy paste क्या, और बाकी कुछ नहीं है इसमें, इसे तरिके से मेरा यह, आप देख सकते हो email, आप देख सकते हो, मेरा mobile number, phone basically, आप देख सकते हो, अप देख सकते हो, मैं अगर यहाँ पर लेकर चलता हूँ आपको, यहाँ पर यहाँ जो male and then female, यह at a time में सिर्फ एक ही पर ही select कर पारा हूँ, उसका reason यह है, क्योंकि मैंने उन दोनों का name नाम का जो यह attribute है, उसको एकदम same रखा, gender and then gender, ठीक है, उसलिए, अगर आप देखते हो, यहाँ पर यहाँ पर गाईस, यह मेरा क्या है, age का input field, यह मेरा है confirm password का input field, ठीक है, simple and हाँ, यह भी बहुत important part है, जब आप submit button create करो, basically registration वाला button, तो आप देख सकते हो, value मेंने register दिया है, type आपका submit होना जरूरी है, अब होगा यह, कि user अपना data fill करेगा, ठीक है यहाँ पर, and जब वो register पर click करता है, अगर आप form यूज करो, and आप देख सकते हो, form मेंने यहाँ पर close कर दी है, तो जब वो submit पर click करेगा, तो direct हमारा जो भी data है, and हमारा जो भी page का access है, वो इस page पे चला जाएगा, basically वो forward slash register नाम के page पे जाएगा, using a method जिसका नाम होगा post, अब यह कैसे हो रहा मैं आपको बताता हो guys, practical आपको सारे clear हो जाएंगे, and I hope आपको पता चल चुका होगा, यह सब कैसे हो रहा है, simply ठीक है, देखो, and हाँ, एक और चीज़ बहुत जादे important है, that is की, आपको हर एक input field में guys, एक attribute है compulsory जो होना ही चाहिए, and that is your name attribute, आप देख सकते हो, name में मैंने first name, मेरा name है email, यहाँ पर आप name देख सकते हो, phone number, यहाँ पर आप देख सकते हो, name मेरा password, name मेरा last name, ठीक है, फिलाल एक मेरे पास है, employee registration, यहाँ पर आपको लेकर चलता हो, तो आप देख सकते हो, gender, male, male, क्योंकि मैंने खाली male ही select कि, क्योंकि मैं तो male ही हो न, इसलिए, ठीक है, लेकिन वो हमें पता कैसी चलेगा, कि male या female, तो वो भी बहुत इंट्रेस्टिंग topic होने वाला है, ठीक है, अब देखोगे तो इसका नाम age है, confirm password का नाम यह है, simple, इतना मेरा काम हो चुक है, अभी देखोगे, मुझे क्या करना है, कि अब मुझे यह जो पार्ट है, मैंने database तो create कर ली, लेकिन मैंने अभी तक अपने यह जो document है, उसको मैंने define नहीं किया, उसका जो schema है मैंने अभी तक को define नहीं की, तो अभी इसको मैं as it is रखता हूँ, मुझे अब अपने mongodb पर जाना पड़ेगा, ठीक है, and that is, अभी templates को भी side में रखता हूँ, models के अंदर मुझे जाना है, new file पर मुझे create करनी होगी, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ guys, simply registers, ठीक है, registers.js, अब कुछ भी लिख सकती हो, user registration, या कुछ भी लिख सकती हो guys, मैंने खाली, registers, registers लिख देता हूँ, registers.js, ठीक है, अब भी देखो guys, यहाँ पर क्या हो रहा है, simply मुझे अब schema को define करना है, and मैं बहुत इजली कर सकता हूँ, that is const, const, पहले मुझे mongoose को require करना पड़ेगा, so mongoose, spelling सही है, नहीं है, mongoose अब perfect है, require मैं यहाँ पर चलता हूँ, forward slash mongoose, this is it, control as save, अब देखो const, अब मुझे क्या करना है, schema को define करना है, ठीक है, and it's super duper easy, मैं लिख देता हूँ, यहाँ पर, ठीक है, आप कुछ भी लिख सकते हो guys, ऐसा कुछ नहीं, employ schema, and as should be capital, basically camel case, उसको around new, mongoose, dot, and अब देख सकते हो guys, मुझे option आ गया, schema, ठीक है, schema sorry, and this is it, अब को क्या करना है, brackets, and then curly braces, उसके अंदर, अब आपको यह define करना होगा, आपका यह जो भी है, first name, last name, phone, password, confirm password, so मैं copy कर लेता हूँ, यहाँ पर paste, ठीक है guys, इसका टाइप होगा string, comma, it should be required, यह जो field है, एकदम required है, so मैं यहाँ पर कर देता हूँ, इसको true, this is it, ठीक है, अब भी इसी पार्ट को मैं कर लेता हूँ, copy, and यह क्या key value पर रहे है, basically आपका object रही है, key, and then उसकी value, comma key, ठीक है, बहुत एजिली लिख सकता, आप बिल्कुल टेंसा मतलो, अगे इसको मैं कॉपी करता हूँ, paste, this is it, so guys, मैंने, and हाँ, यहाँ पर आपको column भी देना पड़ेगा, तो बहुत एजिली मैंने first name, and last name का, जो इसकी माँ उसको define करके यह बता है, कि मेरा जो document होने वाला है database के अंदर, उसमें जो पहला field होगा होगा, मेरा first name का, जिसकी type होगी string, and it should be mandatory की user उसको type करे, else error दे दो बाई, simple, last name के साथ भी same होई है, copy करता हूँ, comma, and यहाँ पर उसको मैं paste कर देता हूँ, now instead of last name, I will go with email, सब कुछ सेम है, यहाँ पर एक और property आड़ करने आला हूँ, that is unique, क्योंकि email ID तो सब का unique होगा, same तो यह ना होगा, हैगी नहीं, so comma, मैं वापस यहाँ पर चलता हूँ, this time, अब guys, यहाँ पर मेरे पास होगा, वो gender male या female, type उसका string रहेगा, required field true ही रहेगा, वापस comma and paste, एक सेकंड नीचे चाहिए, और यह 3 कहां से आगया, इसको delete कर देता हूँ, ठीक है, इसके बाद यहाँ पर मेरे पास आएगा guys, phone number, उनका phone number क्या है, again it's a number, so आपको number लिखना है, required should be true, again guys phone number भी तो हर एक employee का अलगी होगा, same तो होगा नी, so unique property भी मैंने इस तरगे से define कर दी, copy करता हूँ, paste, एक सेकंड, copy and then यहाँ पर करता हूँ, paste, again मुझे comma देना पड़ेगा, now guys मुझे यहाँ पर age define करना है, type number रहेगा, age को unique की need नहीं है, ठीक है यह सेम हो सकता है, बहुत सारे employee का 26, 26, 25, 25, 25 कुछ भी हो सकता है, again इसको में कर लेता हूँ, copy, यहाँ पर मैं चल के कर देता हूँ, paste, now guys यहाँ पर मेरा जो होगा, वो होगा मेरा password, ठीक है, it should be my password, again इसको में कर लेता हूँ, copy and यहाँ पर कर देता हूँ, paste, now यह जो मेरा last file होगा, guys, बहुत ही जादे important, that is confirm, I, R, M, ठीक है, spelling एक दम सही लिखना, confirm and spelling all right, wrong, बस मेरे लिए फिलाला भी यह confirm password, में इस तरी किसे लिखना हूँ, this is it, ठीक है, so मेरा इतना काम हो चुका, मैंने schema define कर दी है, इसको मैं हटाता हूँ, अभी मुझे क्या करना हूँ, with the help of this schema, मुझे collection क्रेट करना होगा, database already मैंने create कर दी, now we need to create, we need to create a collection, we need to create a collection, ठीक है, इसको मैंने comment कर दी, and now guys, simply हमें अब model को define करना है, मुझे लिखना पड़ेगा, एक second, equal to new, again मुझे एक second, यहाँ पर मैं यह minus sign नहीं चाहिए, मुझे equal to sign चाहिए, mongos. simply देखो, it's super duper easy, that is model, and मुझे यहाँ पर अब अपने collection का नाम देना है, collection मतलब क्या होता है, employee registration मेरा database का नाम है, उसके अंदर जो collection है, वो registers है, and उस collections के अंदर multiple documents है, तो यह जो register है, उसी तरी के साब मुझे यहाँ पर चाहिए, and आप जब भी collection का नाम दोगे, it should be in a singular form, and जी हाँ, singular पर ही होना चाहिए, and इसका जो first letter होगा, वो capital में होना चाहिए, register, तो behind the scene guys, वो आपका registers हो जाएगा, मलब फूर में हो जाएगा, and आपका जो schema है, जो आपने यहाँ पर define किया, उसको copy करो, यहाँ पर आप उसको कर दीजे, paste, this is it guys, इतना ही करना था, अब आपको इसको export करना है, so module.exports, equal to आपको यह जो है register, copy and इसको भी आप में कर देता हूँ, close, register जो है, इसको भी फिलाल के लिए भी में close कर देता हूँ, मुझे क्या करना पड़ेगा guys, अब मुझे main app.js file पे आना है, मुझे यह जो models, अब इसको मैंने जो create की, अब मुझे इसको get करना है, basically require करना है, सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक इसके नीचे, database के नीचे, देखो कैसे, const register equal to require, ठीक है देखो, double quotes dot forward slash के अंदर models, forward slash के अंदर registers, this is it मेरा काम हो गया, अब देखो इसको मैं copy करता हूँ, आपको मालूम है guys, कि जब भी हम इस पे click करेंगे, ठीक है हमारे registration form पे जब हम click करेंगे, कहांगे है मैं registration ओला form, यहाँ पे ठीक है देखो, ठीक है थाँ सा कम जूम कर देता हूँ, and that is देखो, जब भी मैं इस तरगी से इसको करूँगा click, तो मेरा जो page और डेर्कली वो इस पे visit करेगा, इस वाले route पे, that is forward slash register, लेकिन जो method होगा, वो होगा post, so post request की मदद से, वो इस route को करेगा visit, तो मुझे post request की मदद से, इस route पे मुझे अपना code लिखना है, जिससे की user ने जो भी type की, वो मेरे database पे store हो जाए, and guys अब मुझे पता कौन सा code लिखना है, मुझे अब ये वाला code लिखना है, I don't know, आप में से कितनों ने notice किया होगा, कि जो rest pull API ये बहुत ही जाद है important video है, क्योंकि rest pull API में हमने cut operation pop-up के थी, जिसमें से जो r वाला है, c, r, u, d, r में rate करना था, वो हमने तो देख ली, but जो c था, represent करता है, आपको create, तो मुझे वो ही ditto code अब यहाँ पर मुझे लिखना है, तो मैं चाहूँ तो directly उसको copy paste कर सकता हूँ, लेकिन मैं वो नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे मालूमें, फिर आप लोगों को doubt आजाएगा हमाँ पर, ठीक है, तो मैं पूरा complete करके आपको बताने वाला हूँ, लेकिन फिर भी guys, मैं बस इतना एक request करना चाहूँगा, इस वीडियो को उन्हें एक बार जरूर देखिए, ये वाला जो वीडियो, वेब डेवलोप्मेंट प्रोजेक्ट वाला, ये दो वीडियो का अगर आपने देख लेना, एक जो doubt रहता है न, वाले ही time थोड़ा लंबा है, लेकिन जो एक मन में जो doubt गुमता रहता है, लेकिन जो एक मन में जो doubt गुमता रहता है, नोड और mongos कैसे connect हो रहा है, वो node mongos हमारे html form के साथ कैसे connect हो रहा है, वो सब आपके doubt क्लियर होने वाले है गाइस, ठीक है, और राट मैं अब यहाँ पर चलता हूँ, देखो, अब भी यह क्या है, सेम यह भी तो वही है न, मैं रजिस्टर को ही call कर रहा हूँ, रिक्वेस्टर रूट को, लेकिन using a get method, बट इस टाइम, मुझे सेम यही पार्ट चाहिए, बट विद धी हल्प पोस्ट, अब मुझे यहाँ पर पोस्ट जो request वो करना है, एंड यह क्या गाईस, call operation में आपको हमने, आपको याद है, create a new user in our database, यह वही पार्ट है गाईस, जो हमने पोस्ट देखा था, card operation में कितिनी एजी ली, ठीक है, इतना मेरा काम हो चुका, अभी मुझे क्या करना है, request and response as it is, अभी इसको फिलाल मुझे नीची फिलाल अभी के लिए, देखो गाईस, now it's super duper easy, अभी मुझे यह जो मेरा फाइल है ना गाईस, इसको मुझे async वाला function करना है, I mean मेरा यह जो function है, इसको मुझे async function क्रेट करना है, so async मैंने add कर दी, simple ठीक है, बस मेरा async function बन गया, क्योंकि हमें यह promise return करेगा अभी, तो देखो गाईस कैसे करना है, जब भी आप async function यूज करते हो, go with try and catch method, ठीक है, यहाँ पर बहुत easily आप लिख सकते हो, that is response.status, मैं लिख देता हम फिलाल अभी के लिए, and that is your 400, ठीक है, dot and आपको जो send करना पड़ेगा यहाँ पर, send and simply guys, आप चाहो तो send करो, ने तो as it is रहने, तो वो error आप इस तरह किसे pass कर सकते हो, यह catch ने catch की, वो error यहाँ पर थो हो जाएगी, ठीक है, अब try के अंदर बहुत important काम आएगा, देखो गाई, सबसे पहले तो यह, now सबसे पहले गाईस, मुझे मालूम है, आपके mind में एक doubt आ रहा है, and सिर्फ आपके नियार, मेरे mind में भी वो doubt था, कि यह, कि अगर user यहाँ पर अपना first name add कर रहा है, तो मुझे वो यहाँ पर मिलेगा कैसे, यही सोचने वाली बात है, and अगर आपको याद होगा, मैंने अपनी इस वाले वीडियो में, आपको मैंने postman के थूरूद बाता है था, सब कुछ, है कि नी, but अभी तो मैं वो postman use नहीं कर रहा हूँ, है कि नी, तो अब मैं कैसे करूँ गाईस, मतलब कैसे होगा आप मुझे बता हो, सोचो, यूनो, चलो, ठीक है गाईस, अब विल्कु टैंसा मन लीजे, देखे, मैं आपको बताता हो, कैसे होगा, देखो, सिंप्ली, अगर मैं चलता हूँ, यहाँ पर, console.log, ठीक है, यहाँ पर पाता है, मैं क्या कुरूँगा, देखो गाईस, हमने और पोस्ट मैं के टाइम में देखा था, request.body, अब हमें सारे डेटा मिल रहे थे, बड़ दिस टाइम मैं आपको एक चीज़ बता है, थुई दिर पहले ही, कि जब भी आप form क्रेट करोगे, तो हर एक input field में एक attribute, बहुत ही mandatory है, must होना ही चाहिए, and that is your name attribute, तो name में आप जो भी लिखोगे, उसको मैं copy कर रहा हूँ, and अगर आप मुझे इस field की value चाहिए, तो देखो मैं क्या लिखोँगा बहुत इजली, request.body, dot and उस input field में जो मैंने name attribute में, जो मैंने value पास की है, उसका नाम अगर मैं लिख देता हूँ, ठीक है, ctrl s save करता हूँ, तो guys, अभी तो फिलाल कुछ दिखेगा नी, लेकिन, अब मैं आपको बाता आता हूँ, अब मैं यहाँ पर चलता हूँ, खाले मैं V, I, N, O, D, V node लिखता हूँ, अब अगर मैं register पर click कर देता हूँ guys, अब देख सकते हूँ कि मुझे कुछ भी नहीं मिल रहा हूँ यहाँ पर, लेकिन अगर मैं यहाँ पर चलता हूँ, तो guys, मुझे basically यहाँ पर भी कुछ नहीं मिल रहा हूँ, एक काम करते हैं, मैं यहाँ पर चलता हूँ, ठीक है, मैं एक सेकेंड बहुत ही जूम हो रखाई है, यहाँ पर मैं चलता हूँ, विनो, एंड अगें register पर click करता हूँ guys, आप देख सकते हूँ, मुझे empty data मिल रहा है, so guys, अभी वो हमें output क्यों नहीं आ रहा है, मैं आपको एक रिजन बताता हूँ, ठीक है, इससे पहले यह जो मेरा वीडियो, अभी तक हम जो भी वीडियो देख रहे थे, RESTful API में, मैं पोस्ट मैं को यूज कर रहा था, एंड पोस्ट मैं में हम जो भी data request.body की थूरू get कर रहें, तो उसके लिए मैं एक code लिख रहा था, अगर आपको याद होगा, and that code is simply मैं अगर इस जेगे पर चलता हूँ, एक दम यहाँ पर, ठीक है, एक काम करता हूँ, टॉप पर ही चल देता हूँ, इस जेगे पर, मैं क्या लिखता था, app.use, ठीक है, मैं चाहता था, मेरे express application को यह बताना, कि भाई मुझे जेशन को यूज करना, अपने इस code के अंदा, तो इस तरिके से app.express.json file को मैं call करता था, and अगर मुझे वहाँ से json file मेल रहा, तो express application उसको handle कर देता था, ठीक है, अभी मैं सिर्फ इतना लिखता हूँ, एक बाद check करता हूँ, कोई error नहीं है, मैं यहाँ पर बापाद चलता हूँ, इसको refresh करता हूँ, एक second मुझे back जाना पड़ेगा, refresh करता हूँ, वीनोद पर click करता हूँ, रजिस्टर पर click करता हूँ, इस टाइम आप देख सकते हूँ, हमें कुछ भी data नहीं मिल रहा हूँ, लेकिन एक चीज हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा हूँ, और यह अन्डिफाइंड, अब यह अन्डिफाइंड पाता है क्यों मिल रहा है, यह हमें इसलिए मिल रहा है, क्योंकि हमने यह जो code लिखा, ठीक है, कहां गया, यह वाला code, यह बेसिकली postman के लिए एक दम पॉफेक था, पोस्ट मैन अगर यूज कर रहे होते हैं, तो यह हमें output दे चुका होता था, लेकिन इस टाइम, अब हम एक स्टेप और फर्दर जा चुके, सिफ पोस्ट मैन नहीं भाई, मैं तो अपना खुद का एक live, you know, मेरा खुद का एक HTML पेज है, अब जो की बेसिकली हम हम हैंडल बार्स के थुरू कर रहे, उसके अंदर एक form है, और form के अंदर जो भी लिखा है, अगर उसको अपको get करना है, तो आपको यहां पे एक और code दिखना पड़ेगा, और यह बहुत ही जाद इंपर्टन, अब आपको लिखना पड़ेगा, app.use, simply, यहां पे जाना पड़ेगा, express.url encoded, and then again guys, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको square brackets, curly braces, and here you have to write extended, ठीक है, extended आपको false कर देना है, इसका guys, अब एक simple मतलब बस इतना ही है, कि हमारा यह जो form के अंदर में, जो भी data लिख रहा हूं, आप उसको में get करना चाहूंगा, आप उसको undefined नहीं दिखा सकते, simple, ठीक है, अब अगर मैं control as save करता हूँ, वापस से click करता हूँ, and boom guys, अब मुझे बिनोध मिल रहा है, यहाँ पे भी अगर मैं चलता हूँ, अब बिनोध मिल रहा है, कैसा लागा आपको, जटका लागा की नहीं, अब एक awesome अब दिमाग की घंटी बज़े की नहीं, यही है सबसे जाता है important, and I know आप में इसे बहुत हूँ को, इसी का ही वे थत्तप से guys, है की नहीं, लेकिन यहाँ तक पहुछने के लिए भी, हमें कितना कुछ करना पड़ा, मुझे guys पहले तो यह चेक करना है, क्यों जो पासवर्ड वो same है या नहीं, so const, एक सेकंड मुझे आप एक और चीज़ देखना पड़ेगा, कहीं वो मेरा database से वो तो create नहीं हो गया, and all right guys, अब देख सकते हूँ मेरा database create हो चुका, automatic, YouTube registration, registers, फिलेल इसके अंदर कोई data नहीं है, collection भी मेरा create हो गया, देखो, registers, याद है मैंने क्या लिखाता है यहाँ पे, मैंने यहाँ पे तो खाली, अगर मैं आपको लेकर चलता हूँ, registers के अंदर खाली क्या लिखाता, register, लेकिन यहाँ पे क्या हो गया हो, registers, तो यह है आपका फुलूरर वाला फॉर्म, ठीक, इसको मैं हटाता हूँ, यहाँ से मैं आप चलता हूँ, देखो, नौ गाइस, इस सुपर डूपर इजी, कि आपको पता चल गया, वो data मुझे कैसे मिल रहा है, तो मुझे यह पहले यह चेक करना पड़ेगा, कि यह दो, पासवर्ड यह दोनों सेम है या नी, सो कॉंस्ट, मैं यहाँ पे चलता हूँ, पासवर्ड, स्पैलिंग एकदम सही होना चाहे, मैं बाकी कुछ नहीं जानता है, स्पैलिंग सही होना चाहे, और मैंने यह रॉंग लिखा हुआ है पहली बात तो, पासवर्ड इकोल टो गाईज, देखो, रिक्वेस्ट, डॉट बॉडी, ठीक है, डॉट अद देन पासवर्ड, कंडूले सेव, इसे कोई मैं करता हूँ, कॉपी यहाँ पे कर देता हूँ, पेस्ट एंड यहाँ पे अगर आपको याद होगा, हमारा नाम जो भी है, वो है, बेसिकली आपका C पासवर्ड दे रहा हूँ, इसको मैं दे देता हूँ, C पासवर्ड, लेकिन, अब यहाँ पी जो नाम आएगा गाई, वो ही होना चीज, जो हमने यहाँ पे अपने, I mean define कर रहा है, that is यह ओला, confirm password, इसको फिलाल हटाता हूँ, यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, this is it, so मुझे password and confirm password मिल गया है, ठीके, अब मैं क्या करूँगा, if अगर मेरा यह जो password है, if it is equal to, and triple equal to use करना है, ताकि उसका data type, जो उसको भी हम चेक कर सके, and if it is equal to, then ही हम अपना यह जो source code है, I mean मेरा जो भी user का data है, उसको में store करना चाहूँगा, अगर यह match करता है तो, ठीके, it's super duper easy, ठीके, else मैं simply आपको याद है, एक error देना चाहूँगा, and that is SIM में बहुत इजली दे सकता हूँ, response.send, यहाँ पर मैं लिख दूँगा, passwords are not matching, यह कर गाइस खाली दिखाने के लिए are not matching, ठीक है, simple, control s save, control s save कर देता है as it is, and यह मैं बहुत इजली अभी भी दिखा ही सकता हूँ, वईसे तो, 1, 1, 1, अगर मैं register करता हूँ देखोगा, password are not matching, क्योंकि वो इसके अंदर गया, उसने password बहुत यह वाला जो field था हमारा, यह and यह वाला field का data को get की, and check क्या, अगर वो नहीं है, obviously नहीं था वो, तो उसने password are not matching, मतलब यह मैं रहे एक दब perfect work कर रहा है, so देखे guys, अगर आब वो password match कर जाता है, तो मुझे यह सभी data को get करना है, and अपने database में उसको मुझे, यहाँ पर उसको मुझे store करना है, ठीक है, मैं बहुत इजली कर साकता हूँ, अब तो यार, बहुत जादा simple है, that is, आपको simply लिखना पड़ेगा, इस तरह की से देखो guys, const, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, employee, आप कुछ भी लिख सकता हूँ guys, employee, and अगर spelling रॉंग हो रहा हो तो guys, आप बिल्कुल टेंसा मत लीजेगा, क्योंकि मदलब भी नहीं है, अब यहाँ पर बहुत जाते important आ जाता है, कि अब आप कैसे data को store करोगे, अपने database पर, simple and new, and हमने already इसको देखो guys, register जो है, उसको मैंने already get कर चुका है, ठीक है, इसको मैं करता हूँ, copy, new, paste, basically यह मेरा model है, मैं को square brackets, not here, यहाँ पर square brackets, and then curly braces, अब बस पता है मुझे क्या करना है, मुझे यह जितने भी मेरे data है, ठीक है, suppose यहाँ पर अगर मैंना कुछ जो define करके दिखाया था, register, यह जो है मेरा first name, last name, email, तो अब इन सब को, जैसे यहाँ पर first name है, then last name है, as it is मुझे copy करना है, यहाँ पर आना है, not here पर, यहाँ पर आना है, paste, यहाँ पर मुझे यहाँ यहाँ लिखना पड़ेगा, देखो, request.body. यहाँ पर मुझे लिखना पड़ेगा, यहाँ पर्ट के मुझे कोई नीड नहीं है, है कि नहीं, so, इस तरह किसी मैं रख देता हूँ, and awesome guys, अब यह हमें awesome दिख रहा है, and this is it, so, first name, last name, email, gender, phone, age, password, and then confirm password, and यह अल्रेड़ी यह तो है, चाहँ तो guys, यह जो पार्ट है अब इसके लिए, मैं अगर यह ना भी लिख क्या, अगर मैं simply password लिख दूँगा, तो भी मेरा काम हो जागा, and if both are same, तो मैं अगर कुछ भी ना लिखू, तो भी मेरा काम हो जागा, लेकिन मैं फिलाल भी वो नहीं करने वाला, इसको कॉपी करता हूँ, मैं यहाँ पर इसको as it is रग देता हूँ, ठीक है, and आपको पता चली चुका होगा, क्योंकि guys, बहुत आशम है यह, this is it, इतना मेरा काम हो चुका है, and यह बहुत इजली, अब हमारे database पे store हो जाएगा, हाँ, लेकिन से वितना लिखने से नहीं होगा, मुझे अब इसको save करना है, मैंने इस data सारा gate कर लिया है, मुझे इसको अपने database पे save करना है, तो कैसे होगा, const, ठीक है, directly const ने लिखता, यह जो मैंने लिखा, register employee.save, and this is it, अब यह जो है guys, again यह promise हमें return कर रहा होता है, it means की future में हमें यह data देने वाला है, ठीक है, so उसके लिए हमें wait करना पड़ेगा, so finally, यह sync await वाला part आपका आगिया, यहाँ पे, मैं चलता हूँ, इस तरह की से const, and इसका जो data होगा guys, उसको store करके मैं रख देता हूँ, तो मैं directly index file को call करने वाला हूँ, इस तरह की से, response.render and मेरा index file, also error आ जाएगा, this is it, इतना ही करना था, अब देखो guys, मैं यहाँ पे नाम फिल कर लेता हूँ, and age में लिख देता हूँ, पासवर देखो, THAPA, यहाँ पे मैं चलता हूँ, THAPA, the moment में click करता हूँ, so 3, 2, 1, and boom guys, अब आप देख सकते हूँ guys, मुझे यहाँ पे कुछ नहीं आया, अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, यहाँ पे भी कुछ नहीं आया, it means हमारे database पे भी कुछ नहीं गया होगा, फिर अगर मैं refresh, all right guys, all right guys, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे जो खाली पेज मुझे दिख रहा है उसका रिजन क्या है वो पहले तो मैं देख लेता हूँ, लेकिन जो आपके माइन में डाउट था कि कैसे हम data store कर सकते database पे वो तो हो गया यह देखो guys, data store हो गया कितनी easily, है कि नहीं, लेकिन guys फिर भी यह forward slash register page पे ही क्या कर रहा है, क्योंकि अगर हमारा यह successful हो जाता है, register, await register employee.save हो गया था, and then मैंने simply कहा कि response.status201, and वो error क्या guys, आप देख सकते हो 400 bad request, देखा यही है, इसका awesome part वो यहाँ पे भी चलाई है, अब देखो guys, क्या हो actual में, हुआ यह, कि मैंने जब render index लिखा न, आपको मालूम है, अगर मैं जब भी render कर रहा था, double quotes, यहाँ पे भी double quotes है, तो मैं बस खाली double quotes, एक second, यहाँ पे नहीं, इस जगे पे, इस जगे पे खाली मुझे double quotes देना था, इस इस अब मैं वापस यहाँ पे चलता हूँ, तो देखे guys, अभी मैं 12 लिख देता हूँ, यहाँ पे 123, अभी फिलाल password मैच नहीं करेगा, आप देख सकते हो, password आप not matching, वापस बैक चलता हूँ, ठीक है, अभी यह जो code IJT इसको मैं रख रहा हूँ, पासवर्ड आप में एकदम पॉफेक लिखता हूँ, 123, and again आप में रेजिस्टर करता हूँ, आप देख सकते हूँ, मुझे एक error आगया, और वो especially बता रहा है, क्योंकि हमने validation add कर रहा है, जहाँ पे बता रहा है, यह जो 4 number है, वो unique नहीं है, यह जो 4 number है, अगर यहाँ पे आपको लेकर चलता हूँ, आप देख सकते हूँ, बोट 4 number आज same, यह जो दोनो 4 numbers थे हैं, वो same है, यहाँ आप बहुत क्लिए लिए लिए देख सकते हूँ, यह हैना awesome आप simply में क्या करता हूँ, simply उस 4 number को यहाँ पे मैं 3 कर देता हूँ, ठीक है, and simply password आप मैं same रखूँगा, 123, 123, and register क्लिक करता भूंगा, इसे देखिए, मैं अपने home page पे आ गया, perfect, मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, इसको अगर मैं refresh करता भूंगा, इसे देखिए, मेरा registration भी फिल हो गया, एकदम perfectly, जो मैंने data फिल की थी, वो database पे भी store हो गया, मेरे home page पे भी आ गया, and registration part भी complete, and कितनी easily अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, सब कुछ एकदम perfect, आप देख सकते कोई error नहीं, और गैस तो आज इस वीडियो के लिए इतना ही, and really up आपको वीडियो बहुत पसंद आ होगा, क्योंकि आज इस वीडियो में हमने सब कुछ एकदम scratch से देखा, आपका जो एक main doubt था, कि registration form बनाओ, login form बनाओ, क्यास में आपको registration form बना के भी, data को get करके भी, store करके भी आपको मैंने दिखा दी, so guys, अब हम next video में ये देखेंगे, कि अब हम login form कैसे create कर सकते, and once वो login हो जाता, then guys, हम बहुत important part देखेंगे, that is, node.js में authentication हम कैसे कर सकते, basically, इसको हम more secure कैसे कर सकते, अपने password को secure कैसे कर सकते, कि वो guys, अब हम देरे देरे देखेंगे, लेकिन ये video देखेंगे, आपकी उम्मेदे जरूर जगी होगी, क्योंकि guys, अब आप बहुत तीजिले complete website create कर सकते हो, using node.js and database में mongodb को add करके, so guys, आपको video कैसा लागा, नीचे comment करके, जरूर बाताना मुझे बहुत खुशी होगी, and बाताना चाहूंगा guys, अगर आपकी video थोड़ा सा भी useful लागा, इस video के एक like जरू कर दीजिएगा, अपने सभी दोस्तों को, सारे social networking sites, आपके whatsapp, आपके facebook, twitter, instagram, सबसे ज़्यादा important आपका whatsapp group है, आपके जरू share कर दीजिएगा, and guys, बताना चाहूंगा, मैं डेली ऐसे awesome videos upload करता रहता हूं, आपी के love and support से guys, हमने 2 lakh subscriber तो complete कर लिया है, अब हमारा next target, 3 lakh subscriber है, जियां guys, so अब भी तक, अगर आपने मेरे channel थापा technical को subscribe नहीं किये, please guys, subscribe कर लिजिएगा, right side में एक red color का bell icon एक घंटी दिखाए देगा, hit कीजे, click कीजे, ताकि आप डेली ऐसे awesome videos को miss ना करे, and कुछ भी doubt हो, तो बेफिकर हो के नीचे comment कीजे, मैं आपके जरूर हर्प करूंगा, so till then guys, thank you so much, take care.